Hello everyone, welcome to school Raj theory. आज है संडे, तो हम आज के दिन कोई भी अध्याय अर्थात चैप्टर ना पढ़कर करेंगे कुछ इंटरेस्टिंग। तो आज हम जैसा कि पिक में दिख रहा है जानेंगे इंटरेस्टिंग फैक्ट अर्थात रोचक तथ्य के बारे में, जो कि है TDS क्या है और पीने के पानी का TDS कितना होना चाहिए। तो चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे कि TDS क्या है। पानी एक अच्छा विलायक होता है और इसमें गंदगी भी आसानी से घुल जाती है। शुद्ध पानी को यूनिवर्सल सॉल्वेंट कहा जाता है। ऐसा पानी बेस्वाद, बेरंग और बिना किसी गंध का होता है। TDS अर्थात टोटल डिसॉल्व्ड सॉलिड्स का मतलब होता है पूर्णतः घुले हुए ठोस पदार्थ। TDS पानी में घुले हुए सभी कार्बनिक और अकार्बनिक ठोस पदार्थों का माप है। पानी में अकार्बनिक पदार्थ जैसे calcium, magnesium, potassium, sodium, chloride और सल्फेट्स आदि पाए जाते हैं और कुछ मात्रा में कार्बनिक पदार्थ भी होते हैं। पानी में इन खनिजों की एक निश्चित मात्रा तक उपस्थिति स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है, लेकिन एक स्तर से ज्यादा ये नुकसानदायक हैं। अब देखेंगे पीने के पानी का TDS कितना होना चाहिए। TDS का उपयोग पानी की शुद्धता को जांचने के लिए किया जाता है। इसके माध्यम से पता लगाया जाता है कि पानी शुद्ध है या नहीं और पीने योग्य है या नहीं। TDS पानी की शुद्धता जांचने का एक मापक होता है। अगर आप पानी की कठोरता का मापन करना चाहें तो TDS मीटर उपकरण लाकर इसकी जांच कर सकते हैं। 500 ppm पानी की TDS वैल्यू को बहुत कठोर माना जाता है। पानी का TDS कम करने के लिए कार्बन फिल्टर और आरओ अर्थात रिवर्स ऑस्मोसिस जैसी प्योरीफाइंग तकनीकें काम में ली जाती हैं। आरओ यानी रिवर्स ऑस्मोसिस कठोर पानी को नरम पानी में कन्वर्ट कर देता है और पानी में मौजूद TDS समाप्त हो जाते हैं। इस संबंध में WHO ने मानक तय किए हैं, जिसके अनुसार 100 से 150 TDS के पानी को पीने के लिए सही बताया गया है। तो ये था हमारा आज का इंटरेस्टिंग और अमेजिंग फैक्ट। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट संडे एक और इंटरेस्टिंग अमेजिंग फैक्ट के साथ। तो जुड़े रहिए हमारे चैनल School Raj Theory से।